सभी को नमस्कार, मैं Pawan Uppal आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Sehat Aur Life चैनल में। दोस्तों, यदि आपका ब्लड प्रेशर बहुत अधिक रहता है यानी हाई रहता है तो इससे आपकी रक्त वाहिकाओं, दिल और अन्य अंगों जैसे कि ब्रेन, किडनीज और आंखों पर अधिक दबाव पड़ता है, जिससे आपको आगे चलकर सीरियस प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, जैसे हार्ट अटैक, स्ट्रोक और किडनी खराब होना। अगर आप अपने बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को थोड़ा सा भी कम करने में सफल हो जाते हैं तो इससे आपको इन खतरनाक बीमारियों के होने का खतरा कम हो जाता है। आज मैं आपको जो घरेलू नुस्खा बताऊंगा वह हाई ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए बहुत ही बढ़िया है और मात्र एक से दो महीनों के अंदर आप अपना बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर बिल्कुल नॉर्मल कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए 125 ग्राम लहसुन, एक लीटर गाय का दूध। लहसुन को बारीक काट लें या मामदस्ता या मिक्सी की सहायता से कूट लें, क्रश कर लें। अब इसे दूध में मिलाकर धीमी आंच पर पकाएं। इसका खोया बना लें। इस खोए में बराबर वजन की चीनी मिलाएं। अब इसके 20 बराबर हिस्से कर लें और 20 लड्डू बना लें। हर रोज सुबह दूध के साथ एक से दो लड्डू अपनी शारीरिक शक्ति के अनुसार खाएं। इस प्रयोग को लगातार एक से दो महीने करने से रक्त वाहिकाओं में कोमलता उत्पन्न हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप ब्लड प्रेशर धीरे-धीरे कम होता चला जाता है और नॉर्मल हो जाता है। अगर कोई स्वस्थ व्यक्ति भी यह प्रयोग लगातार तीन महीने तक कर ले तो तीन महीने के बाद उसे ऐसा महसूस होगा जैसे उसमें एक नई शक्ति पैदा हो गई हो, एक नई ऊर्जा पैदा हो गई हो। बहुत सारे रोगों का नाश कर देता है यह नुस्खा। इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कीजिएगा। बहुत बहुत।